जब भी हमें फ़ोन से फ़ोन वीडियो कॉल करना होता है तो हमारे पास तो अवेलेबल है ही, व्हाट्सअप से कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट फ़ोन में भी ऑप्शन होता है वीडियो कॉल करने का, या फिर मैसेंजर से, इंस्टाग्राम से, बहुत सारे ऑप्शन है वीडियो कॉल करने का। लेकिन बात आती है कि लैपटॉप से, डेस्कटॉप से अपने फ़ोन के अंदर वीडियो कॉल कैसे करें, या फिर किसी को कॉल करना हो तो वो एनी टाइम अवेलेबल हो, ऐसा कुछ जुगाड़ है क्या? दोस्तों एक ही माइंड में आता है, अगर आपको वीडियो कॉल करना होता है तो स्काइप का, लेकिन सभी के फ़ोन के अंदर स्काइप तो नहीं होता है। तो यहाँ पे जो कुछ अवेलेबल है उसी तरीका को इस्तेमाल करके क्यों ना हम आपस में वीडियो कॉल करें, laptop to mobile, desktop to mobile कैसे करें। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि सबसे पॉपुलर जो है वो है व्हाट्सअप, और व्हाट्सअप सभी के फ़ोन के अंदर अवेलेबल होता है। तो क्यों ना हम व्हाट्सअप का इस्तेमाल करके Computer से, डेस्कटॉप से वीडियो कॉल एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर करें, या फिर आईफोन के अंदर करें, या फिर किसी के फ़ोन के अंदर करें। दोस्तों अगर आप सभी व्हाट्सअप वेब के ज़रिए आप किसी को वीडियो कॉल करना चाहो तो आपके लिए अभी ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप रूम के माध्यम से वीडियो कॉल करते हो तो आपको Facebook से ही जाकर करना होगा। तो ये थोड़ा लंबा प्रोसेस हो गया, मैं थोड़ा एकदम शॉर्ट में बात करता हूँ। तो आपको गूगल में जाकर सर्च करना है व्हाट्सअप ऐप, यहाँ पे फर्स्ट लिंक के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको विंडो और मैक के लिए ऑप्शन रहता है, तो यहाँ पे आपको विंडो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। विंडो के लिए आपको डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पे हम इस Software को अपने Computer के अंदर इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे आपको सिंपली अपने फ़ोन से क्यूआर कोड को स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद आपका व्हाट्सअप आपके Computer के अंदर। अब आपको यहाँ पे जिसको भी वीडियो कॉल करना है आप डायरेक्ट Computer से कर सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं एक चैट के अंदर आ चुका हूँ और यहाँ पे, यहाँ पे मैं वीडियो कॉल के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। ये देखिए सामने मेरे फ़ोन के अंदर वीडियो कॉल आ चुका है। अब यहाँ पे आप आराम से बातें कर सकते हैं। तो देखा गाइज कितना आसान तरीका है, और ये तरीका आप किसी के फ़ोन के अंदर ट्राई करो, आपको अवेलेबल मिलेगा एनी टाइम। नहीं अवेलेबल है तो उससे डेटा ऑन करने के लिए बोलो, अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन अगर आप स्काइप का यूज करते हो, डुओ का यूज करते हो, या फिर और भी चीज़ें हैं, तो उनके लिए उनके फ़ोन में वो चीज़ अवेलेबल होगा तब तो वीडियो कॉल होगा। लेकिन अगर आप व्हाट्सअप का ट्राई करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपको अवेलेबल मिलेगा।
तो अगर आप ये वीडियो समझ चुके होंगे, सीख चुके हैं कुछ नया, तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।